कुछ दिन पहले मैं आटो रिक्षा में सफर कर रहा था मेरे बाजू वाली सीट पर एक लड़का और लड़की बैठे थे दोनों एक दूसरे के लिए अजनबी थे थोड़े समय के बाद वे आपस में बात करने लगे बाचिट उस मुकाम तक पहुँचगी कि मुबाइल लंबर का एक्सचेंज शुरू हो गया लड़के का मुबाइल किसी वज़े से आफ था तो उसने अपनी जेब से एक कादस बरामत किया लेकिन लिखने के लिए उसके पास पैन नहीं था बाचिट की सीट पर बैटा हुआ मेरा सारा ध्यान उनी दोनों की तरफ था इसलिए मैं समझ गया था कि लड़की का मुबाइल लंबर लिखने के लिए लड़के को पैन की जरूरत है उसने वड़ी आशा से मेरी तरफ देखा और मुझे बुलाया मैंने अपनी शर्ड के उपरी जे में लगा कर रखा हुआ अपना पैन निकाला और चलती हुई आटो रिष्षा से बाहर फैंग दिया और मन में मोधी जी के शब्द आए ना खाऊंगा ना खाने दूंगा